नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के एक नए वीडियो में। तो दोस्तों आपको तो पता ही है कि रोज के ज़िंदगी में जो भी एप्लीकेशन आपको यूज़ होता है रेगुलर की लाइफ में, उसके बारे में ही मैं वीडियो बनाता हूँ अक्सर। तो आज की वीडियो उस सभी के लिए है जो खाने की शौकीन हो। आप घर से बाहर अगर खाने का प्लान करते हो तो क्या रेस्टोरेंट में डायरेक्ट जाते हो या ऑर्डर करके रेस्टोरेंट से लेके घर पे आते हो, या आप कभी ट्राई किया है ऑनलाइन ऑर्डर करने के लिए? तो कैसे आप मोबाइल एप्लीकेशन यूज़ करके खाना ऑर्डर कर सकते हो घर में? तो ऑनलाइन खाना ऑर्डरिंग के बारे में जानने के लिए आज की वीडियो को अंत तक देखिए और ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कौस्तव, आप देख रहे हो Techie Bon. So let's start. तो दोस्तों ऑनलाइन खाना ऑर्डर करने के लिए जो ऐप सबसे पॉपुलर है और सभी लोग सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं वो है Swiggy. तो Swiggy ऐप्स के बारे में आज हम बात करेंगे डिटेल्स में, कैसे आप ऐप्स को इंस्टॉल कर पाओगे, कैसे लॉगिन कर पाओगे, कैसे अपना अकाउंट खोल पाओगे, सारा कुछ डिटेल्स में आप बताएंगे। और खाना कैसे आप ऑर्डर करोगे रेस्टोरेंट से और पेमेंट कैसे होगा, वो सारा डिटेल्स भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो नेक्स्ट मैं चले जाऊंगा मेरे मोबाइल स्क्रीन पर, तो देखिए। तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ मेरे मोबाइल के स्क्रीन पर। जल्दी से ओपन कर लेते हैं प्ले स्टोर और ऊपर सर्च कर लेते हैं Swiggy. आप देख सकते हो Swiggy का एप्लीकेशन इंस्टॉल बटन पे क्लिक करते हैं और ये मेरे मोबाइल पे डाउनलोड हो रहा है। डाउनलोड हो चुका है Swiggy का एप्लीकेशन, अभी इंस्टॉल हो रहा है। आप देख सकते हो Swiggy का एप्लीकेशन मेरे मोबाइल पे इंस्टॉल हो चुका है। आप, आप यहाँ पे नीचे ओपन बटन पे क्लिक करके ओपन कर सकते हो या सीधे आ जाते हैं मेरे मोबाइल के मेन स्क्रीन पर। आप देख सकते हो Swiggy का एप्लीकेशन, तो जल्दी से ओपन कर लेते हैं। ये आपके सामने ओपन हो गया है Swiggy का एप्लीकेशन। ये एप्लीकेशन का इंटरफेस है। तो ये आपको पहले लोकेशन पूछेगा, तो लोकेशन मैं ऑन कर देता हूँ, अलाउ कर देते हैं लोकेशन। आप यहाँ पे कंफर्म लोकेशन कर सकते हो या चेंज बटन पे क्लिक करके भी अपना एड्रेस डाल सकते हो। तो मैं कंफर्म कर देता हूँ। तो आपके सामने ओपन हो गया है Swiggy का एप्लीकेशन। ये एप्लीकेशन का बेसिक इंटरफेस है। तो आप नीचे देखिएगा चार बटन है, Swiggy, सर्च, कार्ट और अकाउंट। तो एक एक करके देख लेते हैं। पहला जो Swiggy का होम बटन है वहां पे आप देख सकते हो ऊपर आपका एड्रेस और ऑफर है। और यहाँ पे इंटरफेस पे आप देख सकते हो आप रेस्टोरेंट वाइज सर्च कर सकते हो। और यहाँ पे कुछ नया एडिशन हुआ है जैसे groceries, wines and delivery system. ये डिटेल्स में किसी अगले वीडियो में आपको बताएंगे। फिर चले जाते हैं टॉप पिक फॉर you. यहाँ पे रेस्टोरेंट वाइज आप सर्च कर सकते हो। फिर डिस्काउंट जैसे ऑफर चलता है, डिस्काउंट ऑफर वाइज आप सर्च कर सकते हो। फिर पॉपुलर जो ब्रांड है एसोसिएटेड उसके वाइज सर्च कर सकते हो। नीचे क्विजिन वाइज सर्च कर सकते हो आपका जो पसंदीदा खाना हो। अब देखिए लिस्ट ऑफ रेस्टोरेंट्स नीचे है जहाँ पे डिस्काउंट वगैरह चल रहा है, उसका लिस्ट भी आप देख सकते हो। फिर यहाँ पे कुछ कूपन्स एंड ऑफर चल रहा है।
फिर कुछ पॉपुलर कैटेगरीज भी है जैसे veg only, newly launch, top rated, offers, ऐसे भी आप सर्च कर सकते हो। तो आप पूरा यहाँ पे सर्च करके अपना पसंदीदा रेस्टोरेंट या क्विजीन यहाँ से चूज कर सकते हो। फिर चले जाते हैं सर्च बटन पे। तो सर्च बटन पे आप दो तरीके की सर्च कर सकते हो। आप रेस्टोरेंट का नाम देके भी सर्च कर सकते हो या अपना पसंदीदा फूड या क्विजीन देके भी सर्च कर सकते हो। तो मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर ऊपर कुछ ऑप्शन है जैसे biryani, Chinese, cake, dessert, burger. आप यहाँ पे क्लिक करके भी सर्च कर सकते हो या सर्च बटन पे आप टाइप करो तो यहाँ पर जैसे मैंने टाइप किया और यहाँ से सिलेक्ट किया तो डिफरेंट रेस्टोरेंट वाइज मुझे ये बिरयानी डिश मैंने जैसे सर्च किया उस, उसका पूरा डिटेल्स यहाँ पे दिख रहा है कि कौन से रेस्टोरेंट पे ये अवेलेबल है, उसका प्राइस कितना है, कितना टाइम लगेगा डिलीवरी, कितना डिस्काउंट है, क्या ऑफर चल रहा है, कितना रेटेड है, तो सारा कुछ आप रेस्टोरेंट वाइज भी सर्च कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पर मैंने रेस्टोरेंट सिलेक्ट किया तो रेस्टोरेंट वाइज भी ये दिखा रहा है। उसके बाद चले जाते हैं नेक्स्ट ऑप्शन कार्ट पे। उसके बाद लास्ट में अकाउंट है। अकाउंट में देखिएगा आपका फोन नंबर, ईमेल आईडी देके लॉगिन करना पड़ेगा फूड ऑर्डर के लिए। तो एक बार मैं पूरा डिटेल्स में दिखा देता हूँ। तो अकाउंट्स ऑप्शन में लॉगिन पे आप क्लिक कीजिएगा और डाल दीजिएगा अपना फ़ोन नंबर और फिर कंटिन्यू पे क्लिक करना पड़ेगा। और यहाँ पे देखिए साइन अप पे अपना मोबाइल नंबर, फिर डाल दीजिएगा अपना ईमेल आईडी, उसके बाद अपना नाम और फिर क्लिक कर देंगे साइन अप बटन पर। तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगा। तो आ गया ओटीपी, मैंने ओटीपी डाल दिया और, और वेरीफाई और प्रोसीड पे क्लिक कर देते हैं। तो मेरा Swiggy का अकाउंट ओपन हो गया है। ऊपर मेरा नाम, फोन नंबर, ईमेल आईडी दिखा रहा है। इसके बाद कुछ ऑप्शन है, मैं आपको डिटेल्स में दिखा देता हूँ। अब देखिए ऊपर my account बोल के एक ऑप्शन है, यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, manage address, favourites, offer and app settings. तो मैनेज एड्रेस पे आप अपना एड्रेस दे दीजिएगा। यहाँ पे मैं जैसे अपना एड्रेस दे देता हूँ। उसके बाद फेवरेट, उसके बाद ऑफर्स। ऑफर्स में अभी जो रेस्टोरेंट वाइज ऑफर चल रहा है या आपके पास जो कूपन Swiggy प्रोवाइड कर रही है ऑफर्स के बारे में, उसका पूरा लिस्ट दिखाएगा। उसके बाद ऐप सेटिंग्स। ऐप सेटिंग्स में एक ऑप्शन है जैसे जब भी, भी आप ऑर्डर कर रहे हो और वो लाइव ट्रैक कर रहे हो तो यहाँ से आप ऑफ ऑन कर सकते हो। मतलब इस विंडोज़ को मिनिमाइज करके आप दूसरा काम भी कर सकते हो अपने मोबाइल पर। उसके बाद पेमेंट एंड रिफंड का ऑप्शन, ये एक बार देख लेते हैं। रिफंड स्टेटस, आपका कुछ भी अगर कैंसिल हो, रिफंड हो तो यहाँ पे आ जाएगा। और पेमेंट मोड, यहाँ से आप पेमेंट मोड सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे आपके पास free charge, MobiKwik, Paytm, PhonePe, Amazon Pay से भी पे करने का ऑप्शन है। और Swiggy का यहाँ पर अपना वॉलेट भी है, Swiggy मनी, यहाँ से भी आप ऐड कर सकते हो। Swiggy मनी एक्टिव करने के लिए आपको केवाईसी करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो कोई भी आपका गवर्नमेंट आईडी लगेगा, पैन कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस या पासपोर्ट, इससे आपका Swiggy मनी का वॉलेट एक्टिव हो जाएगा। इसके बाद कुछ एफएक्यू एंड हेल्प्स है, आप एक बार देख सकते हो। और नीचे है लॉग आउट बटन। अब देख लेते हैं कैसे फूड ऑर्डर करते हैं। तो वापस आ जाते हैं Swiggy का मेन होम पेज पर, या सर्च बटन पे आप क्लिक करके कुछ भी सर्च कर सकते हो। तो जैसे मैंने ओपन कर लिया ये रेस्टोरेंट, यहाँ पे क्लिक किया तो देखिए ऊपर रेस्टोरेंट का नाम, किस टाइप का फूड मिलता है, इसका एड्रेस और मेरे घर से कितना दूर है, रेस्टोरेंट्स का रेटिंग, डिलीवरी देने में कितना टाइम लगेगा, अप्रोक्स दो के लिए कितना कॉस्ट पड़ेगा, कितने कस्टमर ऑर्डर किए हैं, सारा कुछ डिटेल्स और कितना ऑफर चल रहा है, सारा कुछ आप देख सकते हो। और नीचे है पूरा मेन्यू। आप डिटेल्स में भी मेन्यू देख सकते हो विथ पिक्चर, या ब्राउज मेनू बटन पे आप क्लिक करके कैटेगरी वाइज भी आप देख सकते हो। तो जैसे यहाँ से मैंने ये फूड सिलेक्ट किया, अगर आपको एड ऑन भी कुछ चाहिए तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो आइटम को मैं ऐड कर देता हूँ और ये चले जाएगा व्यू कार्ट पे। तो कार्ट पे हम क्लिक कर देते हैं। तो आप देख सकते हो कार्ट पे फूड का नाम, कितना प्लेट है, उसका नंबर आप यहाँ से प्लस करके बढ़ा भी सकते हो। और नीचे ऑप्शन है लास्ट जो आपने ऑर्डर किया था वही रिपीट करने का। और एक ऑप्शन है अलग से, अगर एड ऑन आप चूज करना चाहते हो तो I will choose पे आप क्लिक कर दीजिएगा और यहाँ से एड ऑन आप चेंज भी कर सकते हो। तो मैंने ऐड कर दिया और यहाँ से आपको डिश घटाना है तो आप माइनस पे क्लिक करके घटा भी सकते हो। तो आप देखिए यहाँ पे डिश का पूरा डिटेल्स, यहाँ पे नीचे है टिप्स your delivery partner, अगर आप डिलीवरी बॉय को टिप्स देना चाहते हो तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो। और नीचे सेफ्टी फॉर कोविड के लिए opt in no contact delivery का ऑप्शन है और यहाँ पे आप उसके बाद कूपन भी अप्लाई कर सकते हो। ऐड कूपन पे क्लिक करके जो भी कूपन अभी एक्टिव है उसको आप सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे मैं एक करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे मैंने यहाँ से अप्लाई किया कि यहाँ पे हंड्रेड रुपीज डिस्काउंट मेरा हो गया है। और नीचे आपका पूरा बिलिंग डिटेल्स दिखा रहा है, जैसे टोटल आइटम कितना है, डिलीवरी पार्टनर का फीस क्या है, कितना आपको डिस्काउंट मिला है, डिलीवरी टिप जैसे आपने ऐड किया वो दिखा रहा है, और टैक्सेस और चार्जेस लेके कितना हो रहा है, और पूरा फाइनल आपका बिल दिखा रहा है। फिर ऑर्डर करने के लिए आप प्रोसीड कीजिए। तो ये मेरा पूरा ऑर्डर तैयार हो गया। प्रोसीड टू पे पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए Swiggy का एक कैंसिलेशन पॉलिसी भी है। ऑर्डर करने के बाद आपके पास एक मिनट का टाइम रहेगा, उसके अंडर आप अगर कैंसिल करते हो तो यहाँ पे आपको कोई कैंसिलेशन चार्जेस नहीं लगेगा। तो I understand proceed with orders पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे आ जाएगा आपका पेमेंट मोड। तो यहाँ पे जैसे मैंने बताया आप पेटीएम, अमेजन पे, फ़ोन पे, फ्रीचार्ज, मोबीक्विक या क्रेडिट डेबिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हो। गूगल पे का ऑप्शन भी है। और यहाँ पे नीचे देखिए डिफरेंट बैंक का नेट बैंकिंग का ऑप्शन भी आपके पास है। आपके पास अगर कोई फूड कार्ड हो जैसे सोडेक्सो टाइप, उससे भी आप पे कर सकते हो। और लास्ट में आप देखिएगा पे ऑन डिलीवरी का भी ऑप्शन है। पर अगर आपने नो कॉन्टैक्ट डिलीवरी का ऑप्शन चूज किया है तो वहाँ पे आपको कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन नहीं मिलेगा। मतलब आपको तो पता ही है विदाउट टच आप कैसे किसी को कैश पे कर सकते हो। तो देखते हैं कैसे फूड ऑर्डर हुआ है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो एक बार अकाउंट पे आके यहाँ पे देखिए आपका पास्ट ऑर्डर भी दिखाई देगा। यहाँ से एक रीऑर्डर का बटन भी है, आप सेम ऑर्डर रिपीट भी कर सकते हो। और ऑर्डर डिटेल्स में आप देखोगे कौन सा रेस्टोरेंट से ऑर्डर किया गया है, रेस्टोरेंट का नाम, एड्रेस, आपका लोकेशन, और जब डिलीवरी हुआ है उसका डेट, टाइम और डिलीवरी बॉय का भी डिटेल्स, और नीचे आपका पूरा बिलिंग डिटेल्स। और खाना एंजॉय करने के बाद आप डिलीवरी स्टेटस को भी रेटिंग भी दे सकते हो, फूड क्वालिटी को भी रेटिंग दे सकते हो। आप नीचे देख सकते हो कि जैसे मैंने यहाँ पे रेटिंग दिया है।
तो दोस्तों आज इस वीडियो में आपने देखा कि कैसे आप आसानी से अपने मोबाइल एप्लीकेशन यूज करके खाना ऑर्डर कर सकते हो। उम्मीद है इस वीडियो से आपको कुछ फायदा हुआ और टेक्नोलॉजी के बारे में आपको कुछ नया सीखने को मिला। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा।
अगर आप इस चैनल में नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, ताकि टेक्नोलॉजी के रिलेटेड ऐसी वीडियो आपको आगे भी मिलती रहे। आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर में भी फॉलो कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। मैं मेरे शूट के टाइम जो भी इक्विपमेंट इस्तेमाल करता हूँ उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगर आपको जरूरत होती है कभी तो आप नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करके परचेज भी कर सकते हो। तो आज के लिए बस इतना ही, दोबारा मिलते हैं किसी नए वीडियो में जहां सीखेंगे टेक्नोलॉजी के बारे में नया कुछ, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है। आप मुझे कमेंट करके बताओ आपने ये Swiggy एप्लीकेशन यूज़ किया कि नहीं, यहाँ से खाना ऑर्डर किया कि नहीं, और आपको एप्लीकेशन कैसा लगा। आप अपना सुझाव भी मुझे बता सकते हो कि आगे किस बारे में आप वीडियो देखना पसंद करोगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।